गर्स लोग एक और जो यह बीख होता है ना गुस्सा आज कल की लड़किया नो बड़ी बिखिया जाती है तो इसे देखेंगा है बताई भगवान अगर कहीं अंचाहीर का छोड़ दिया तो दिक्कते हो जाएगा तो इसे बीख मत किया किजिए जिंदगी में जो इंसान अप आप लोग किसी से भी एप करने से पहले एक बार उसको चक लिया कीजिए कि यह सब्द मेरे लिए अच्छे है कि नहीं एक बर क्या था कि हम क्लास में पढ़ाते हैं लड़किया लेट हो जाए जो लड़किया देख रही है उनको पता होगा अगर लड़की गलती से भी क्ला करते हैं तो आप इतना बोलते हैं आज आप इतना लेटा हैं लेकिन क्या करें आपको तो बोलने बला कोई है नहीं है इंडारिक्टली वो लड़की हमको बोलना ही चाहती थी कि आप क्यों लेटा रहा है लेकिन ज़रा सोची है अगर वही कहती है कि हम लेटाते हैं तो बोलते का तरीका आगिया तो आप किसी को डाट भी दिजया गा तो उसको समझे में नहीं आएगा ना प्राष्ट्पती से लेकर दिखिए आप ननंदर मोधी तो बड़े नहीं पर्धान मंतरी उनको भी आपको देखिएगा गाली देने वाले मिलेंगेगे सब आपको हम अपना example देते हैं हम इतना मेहनत से चाइना border पर क्या हो रहा है कहां क्या हो रहा है इतना बहतरी ढंग से आपको बता देते हैं कोई भी चीज़ को अभी क्या किया एक लड़का comment किये देखिए इनका comment देखिए हम जान बुझ के आपके सामने लाएं mentality दर्सा रहा है यहां पर अब एक normal आदमी क्या रहेगा या तो इसको भी गाली देगा या तो इसको ब्लॉक कर देगा हम ना इसको गाली दिये ना इसे ब्लॉक कर दिये इनको आराम से जवाब दिये कि भगवान ना करे बट लाइफ में आपको कभी मेरी help चाहिए हो तो बोलिएगा I am Indian Muslim मुझे आप से देशभक्ती की कोई certificate नहीं चाहिए आप बते हैं 100% कभी किसी को satisfy नहीं कर सकते हैं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो केवल इसी लिए पैदा हुए हैं कि दूसरे चीज में कमिया निकाले आप ताजमहल घुमने जाएगा वहाँ भी ताजमहल की लोग कमिया निकालेंगे और वो लोग कमी निकालेंगे जिनका खुद का घर कुछ काम का नहीं है वो लोग उसमें कमी निकाल देते हैं और इस तरह के घटिया लोग एक से दो परसेंट हैं बाकी 98 परसेंट लोग अच्छे हैं लेकिन समस्या क्या है कि वो 98 परसेंट लोग सांती से रहते हैं और यही तो खचरही करते हैं यह दिख जाते हैं तो हमें लगता है पूरी समाज खराब है नहीं गाओ एसे लोग केवल 2 परसेंट हैं और इन्हें कोई नहीं ठीक कर सकता है यह लोग कभी नहीं सुध रहेंगे तो यह हर जगह मिलेगे गाओ में मिलेगे, सहर में भी मिलेगे, हर रिलिजिंस में ऐसे मिलेगे तो आपको ना बात करने का तहजीब होना चाहिए, जिस दिन आपको अपनी बुराई सहने की आदत हो जाए, आपको तकलीफ सुनने की आदत हो जाए, जिस दिन आपको कोई गाली दे और आपको गुसा ना आ जाए, याद रखेगा उस दिन आप बड़े हो गए, उस दिन गाली देते तो यह फिर पलट के गाली देता क्योंकि शुरुवात में गाली यह दिया हुआ था तो सत्य और अहिंसा का मारगा आज भी जिंदा है केवल अपने जुबान पर आप कंट्रोल रखें